Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं Rashmi Sachan और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। चलिए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ।
दोस्तों, सबसे पहले हमने lauki को छील लेना है और उसका बीज का जो बीज वाला हिस्सा होता है उसे निकाल देना है। कुछ इस तरीके से मोटे मोटे टुकड़े मैंने कर दिए हैं रफली, बहुत ज़्यादा बारीक करने की ज़रूरत नहीं है। कुकर में मैंने ले ली है यहाँ पर lauki, ये एक किलो के लगभग lauki और इसमें डाल दिया है एक गिलास पानी। कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और lauki को हम बॉईल कर लेंगे। अच्छे से lauki को बॉईल करना है तो चार सीटी कम से कम लगानी है हमें। तो अब यहाँ देखिए lauki हमारी जो है बॉईल हो चुकी है कुछ इस तरीके से। तो अब इसका जो एक्स्ट्रा पानी है उसे हम छान लेंगे, पानी को निकाल देंगे और इस lauki को हमें छोड़ना होगा बिल्कुल अच्छी तरीके से जो है ठंडा करने के लिए। देखिए कितनी अभी ये बहुत ही ज़्यादा गर्म है। तो या फिर आपके पास अगर वैसे हमें इसे मैश करना है, अगर आपके पास मैशर है तो आप इसे उससे मैश कर सकते हैं, या फिर आगे मैं आपको दिखाऊंगी कि आप इसे किस तरीके से बिना मैशर के भी जो है आप इसे मैश कर सकते हैं। एक बार चेक ज़रूर कर लीजिएगा कि lauki आपकी अच्छे से पकी होनी चाहिए बहुत ही बढ़िया तरीके से। अब एक बड़ी थाली में हम इस तरह से उबली हुई lauki को निकाल लेंगे। अगर आपके पास में lauki नहीं है तो आप इसकी जगह पे उबली हुई उबला हुआ कद्दू ले सकते हैं, छील करके उसे भी बिल्कुल इसी तरीके से बीज वगैरह निकाल के उबली हुई गाजर वगैरह ले सकते हैं, उबली हुई आलू ले सकते हैं, क्योंकि व्रत में खा रहे हैं तो जो चीज़ें व्रत में खाने वाली होती हैं, शकरकंद यानी स्वीट पटेटो है तो उसे ले सकते हैं इसकी जगह पे। इसी तरीके से सेम रेसिपी फॉलो कर सकते हैं। तो ग्लास से मैंने मैश कर लिया है lauki को। इसके बाद हमें लेना होगा एक कढ़ाई। गैस पर कढ़ाई को चढ़ा लीजिए और इसमें डाला है मैंने तीन चम्मच के लगभग घी, देसी घी, बढ़िया एकदम शुद्ध वाला घी जो व्रत में खाया जाता है। और घी में अब हम डालेंगे जो हमारी मैश की हुई lauki है। ध्यान दीजिएगा, आप यहाँ पर lauki को मैश करने के लिए मिक्सर वगैरह का इस्तेमाल बिल्कुल मत कर दीजिएगा कि आप सोचें कि जल्दी हो जाएगा और अच्छे से मैश हो जाएगी, क्योंकि हमें lauki को यहाँ पर इतना ज़्यादा मैश नहीं करना है, प्यूरी नहीं बनानी है, इसे थोड़ा चंकी रहना चाहिए, यानी कि थोड़ा मोटा मोटा ही रखना है हमें। अब हम इस lauki को घी में अच्छी तरीके से भूनेंगे। तो एक काम दोस्तों आप और कर सकते हैं, जैसे कि आ, कल से नवरात्रि स्टार्ट हो रहे हैं, यानी कि व्रत में जब भी आपका खाने का मन करे तो आप इस lauki को बॉयल करके फ्रिज में या फिर फ्रीजर में रख सकते हैं, किसी एयर टाइट कंटेनर में, या फिर मैश करके ही डायरेक्ट रख सकते हैं आप फ्रीजर में, लेकिन आपको रखना होगा। और फिर जब भी आपको ये रेसिपी बनाने का या फिर व्रत में कुछ झटपट खाने का मन करे तो बस उससे आप एक दो चम्मच जो है, यानी कि ये बड़ा वाला जो चम्मच होता है उससे आप निकालिए इस मैश lauki को और बना लीजिए, आप जल्दी से खा सकते हैं इस तरीके से। तो देखिए lauki को काफ़ी अच्छे से हमें यहाँ पर फ्राई कर रहे हैं, यानी घी के साथ भून रहे हैं, जिससे lauki का जो एक्स्ट्रा पानी है ना, जो हमने बॉईल किया है lauki के अंदर पानी चला गया है, तो वो जब उड़ जाएगा ना, यानी कि उसको ख़त्म करना बहुत ज़रूरी है। उसी से ये रेसिपी, ये डिश जो है बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। lauki भून जाएगी, उसके बाद में मैं डाल रही हूँ यहाँ पर डेढ़ कप के लगभग मैंने यहाँ शक्कर डाली हुई है। तो आप सोचेंगे ये कैसी शक्कर है, तो ये बूरा वाली शक्कर है, यानी कि जो चाशनी होती है ना, चाशनी से जो हम शक्कर बनाते हैं, तो मैंने आज वही डाली है, घर पे रखी हुई थी तो उसे मैंने यहाँ पे डाला हुआ है। तो आप ध्यान दीजिएगा कि अगर आप व्रत के लिए बना रहे हैं तो जो आपकी चाशनी है वो किस चीज़ की बची हुई, यानी कि आप बूरा वाली शक्कर ना ही इस्तेमाल करें, तो मेरी यही सलाह है आप एकदम फ्रेश वाली शक्कर का इस्तेमाल कीजिएगा। तो मैंने तो इसे व्रत के लिए नहीं बनाया है, यानी रेगुलर खाने के लिए बनाया है, लेकिन आप इसे व्रत में खा सकते हैं। तो ज़्यादा साफ़ सफाई का ध्यान रखते हुए आपको बनाना होगा और सारी चीज़ें आपको उस हिसाब से ही लेनी होगी, जैसे कि घी आपका जो है जूठा ना हो और जो आपकी शक्कर है वो भी एकदम फ्रेश हो। तो अब देखिए यहाँ पे डाल दिया है हमने दूध और बस इसे पकाना है। तो दूध भी आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से, यानी जिस हिसाब से आपके घर में रखा हो और जितना आप पसंद करते हो, जितनी आपको बनानी है, तो मैं इसे गाढ़ा गाढ़ा ही बनाऊंगी। अब देखिए दूध बहुत ही अच्छी तरीके से उबल रहा है। तो एक लीटर के लगभग दूध डाला है मैंने दोस्तों इसमें और दूध को बहुत ही अच्छी तरीके से हमने यहाँ पे पकाना है। तो आप चाहे तो दूध बहुत थोड़ा सा ज़्यादा ले सकते हैं, डेढ़ से दो लीटर भी ले सकते हैं। उसे खूब अच्छे से पकाइए तो दूध की जो रबड़ी तैयार हो जाएगी, उससे ये जो खीर बन के तैयार होगी ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बन के तैयार होगी। तो मैंने देखिए काफ़ी हद तक इसे पकाया है, यानी बहुत ही गाढ़ी गाढ़ी मेरी खीर बनी है। बहुत ही अच्छा जो है दूध में मैंने पानी नहीं मिलाया, इसमें दूध ही दूध डाला था, तो बहुत ही गाढ़ी है, बहुत ही रिच है। गैस को ऑफ़ कर दिया है, इसे ठंडा कर लीजिए। आपका मन हो तो इसमें ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं, केसर डाल सकते हैं और आप इसे चाहे तो फ्रिज में रख के ठंडा ठंडा खाएं, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएं। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों।